Hi friends, welcome back. मैं doctor Asha Gawde, gynaecologist and IVF consultant, Umang hospital Hadapsar, Pune, Maharashtra से आप सभी का मैं मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत करती हूँ। बेसिकली आज के वीडियो का अपना टॉपिक है खास IVF रिलेटेड कि ये जो IVF प्रोसीजर है ये बहुत ही महँगी प्रोसीजर है, बहुत महँगा इलाज है प्रेगनेंसी होने के लिए, ऐसे बहुत बड़ी धारणा है लोगों के मन में। तो आज के वीडियो का टॉपिक है अपना कि IVF में आपको कितना खर्चा आता है। ऑन एन एवरेज IVF में अलग-अलग सेंटर में अलग-अलग चार्जेस बोलते हैं, तो पेशेंट बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। लोग सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड में भी IVF करके देते हैं और मैक्सिमम दो लाख भी चार्जेस बताते हैं कुछ कुछ सेंटर में। तो ऑन एन एवरेज IVF में एक आपको डेढ़ लाख तक खर्चा आता है। बेसिकली क्या है कि IVF जो है ये स्टेप वाइज प्रोसीजर है। ऐसे नहीं कि ये चार पाँच दिन की ट्रीटमेंट है बाबा, चार पाँच दिन में आपका ट्रीटमेंट हो गया, आप प्रेग्नेंट हो गए, वैसे नहीं रहता है। ऑन एन एवरेज ये दो से तीन महीने का ट्रीटमेंट रहता है। अलग-अलग स्टेप में ये होता है। जैसे मैंने पहले के वीडियो में या शॉर्ट में बताया है कि IVF पांच प्रोसीजर के थ्रू होता है। कि पहला, पेशेंट को हम लोग सेकंड डे से एक नौ से दस दिन रोज़ इंजेक्शन देते हैं, जिसको ओवेरियन स्टिमुलेशन बोलते हैं हम लोग। फिर एक छोटा सा ऑपरेशन आता है जिसको हम पिकअप बोलते हैं। पेशेंट को एनेस्थीसिया देते, नींद आ जाती है, उनके बॉडी को कट नहीं करते, वो अंडे हम लोग वजाइना के थ्रू एस्पिरेट करते, जिसको ओहम पिकअप बोलते हैं। It's a small operation. फिर तीसरा प्रोसीजर आता है एम्ब्रियो बनाने का, जिसको बोलते हैं हम लोग इक्सी, जिसमें लैब और एम्ब्रियोलॉजिस्ट का रोल है। फिर चौथा प्रोसीजर आता है एम्ब्रियो फ्रीजिंग। ये जो एम्ब्रियो आपके बनाए हैं इक्सी के थ्रू, ये थर्ड डे पे या फिफ्थ डे पे चेक होते हैं और जैसे एम्ब्रियो है वो आपके एम्ब्रियोलॉजिस्ट और आपके डॉक्टर का कॉल रहता है कि वो एम्ब्रियो को फ्रीज कब करना है। तो डे थ्री या डे फाइव पे आपके एम्ब्रियो फ्रीज हो जाते हैं। हमारे हॉस्पिटल में हम लोग छः महीने के लिए आपके नाम से वो एम्ब्रियो फ्रीज करके रखते हैं। फिर एक ऑन एन एवरेज एक पंद्रह दिन में पेशेंट के पीरियड आ जाते हैं। फिर पीरियड आने के बाद नेक्स्ट मंथ यानी आपके ट्रीटमेंट का सेकंड मंथ या फिर थर्ड मंथ में आपका एम्ब्रियो ट्रांसफ़र होता है, जिसको हम लोग फ्रोज़न एम्ब्रियो ट्रांसफ़र बोलते हैं। तो ऐसे पांच स्टेप में आपका IVF का प्रोसीजर कंप्लीट हो जाता है और उसके बाद आप प्रेग्नेंट हो जाते हैं। तो ऑन एन एवरेज IVF के ये पांच स्टेप को खर्चा कितना लगता है? अभी मेरे हॉस्पिटल में one lakh fifty five thousand का पैकेज है, जिसमें पहला जो ओवेरियन स्टिमुलेशन बोलते हैं हम लोग, आपको नौ से दस दिन हम लोग इंजेक्शन देते, जो ऑन एन एवरेज fifty five thousand के इंजेक्शन्स इंक्लूडेड है। अभी ये इतने महंगे क्यों है? उसमें से एक आर एफ एस एच बोलते हैं हम लोग, रिकॉम्बिनेंट एफ एस एच ऐसा इंजेक्शन आता है जो बहुत ही हाई क्वालिटी का रहता है, जिससे हम लोगों को आपके एग की क्वालिटी और क्वांटिटी अच्छी मिलती है। देखो, चार्जेस अगर वेरी हो रहे तो उसमें मेनली इंजेक्शन और लैब क्वालिटी वेरी करती है।
अगर अच्छे क्वालिटी के इंजेक्शन्स यूज़ किए, अच्छे मीडिया यूज़ किए, सीनियर एम्ब्रियोलॉजिस्ट रहे, लैब का क्वालिटी अगर अच्छे से स्टैंडर्ड मेंटेन रहा, तो आपको रिजल्ट मिलने के चांसेस कभी भी अच्छे रहते हैं। आपके एम्ब्रियो अच्छे बनते हैं, नंबर ऑफ़ एम्ब्रियो ज़्यादा मिलते हैं और हम लोग आपको प्रेगनेंसी देने के चांसेस भी और बढ़ाते हैं। तो ये आर एफ एस एच का इंजेक्शन जो है, जो महंगा आता है, तो ये आपको यूज़ होता है, जो कि पहले चार पाँच दिन चलता है और उसके बाद हम लोग एच एम जी बोलते हैं, वो इंजेक्शन ऐड करते हैं। अभी इसके साथ में एंटागोनिस्ट के इंजेक्शन, उसके साथ में अंडा रप्चर होने का यानी ट्रिगर का इंजेक्शन, और जो पेशेंट का मानो ए एम एच कम है या जिनका एज थर्टी फाइव के ऊपर है या जिनका वेट सिक्सटी फाइव सेवेंटी के जी के ऊपर जा रहा है या जो पेशेंट्स है उनका पहले का IVF फेल्ड है या जिनको फाइब्रॉइड है या जिनको एंडोमेट्रियोसिस की गांठें हैं, ऐसे लोगों को मैं और इंजेक्शन्स ऐड करती हूँ। जैसे ग्रोथ हार्मोन करके एक इंजेक्शन आता है वो ऐड करती हूँ, या फिर ये जो इंजेक्शन है इनके डोजेस बढ़ते हैं और हाई क्वालिटी के इंजेक्शन ऐड हो जाते हैं। इंजेक्शन का डोज जो है, जो आपका एज, आपका वेट और आपके ए एम एच की वैल्यू, इसके बेसिस पे ही डिसाइड होता है। तो हर पेशेंट के इंजेक्शन का डोज अलग-अलग रहता है। तो बेसिक फिफ्टी फाइव थाउजेंड का इंजेक्शन हम लोगों ने पैकेज में इंक्लूड किया है, लेकिन अगर ये प्रॉब्लम कुछ आप में रहा तो आपको on an average five to ten thousand के इंजेक्शन ज़्यादा भी लग सकते हैं। फिर सेकंड प्रोसीजर आती है ovum pickup. It's a small operation, तो उसमें एनेस्थेटिस्ट के चार्जेस, फिर एनेस्थीसिया के जो ड्रग्स रहते हैं उसके चार्जेस, फिर आपके जो अंडे बाहर निकालते हैं जिसको हम, हम लोग ओवम एस्पिरेशन निडल बोलते हैं, उसके चार्जेस। इसके लिए हम लोग जो डिस्पोजेबल यूज़ करते हैं, मानो ग्लोव्स है या फिर लैब में जो सामान यूज़ करते हैं, पेट्री डिशेस है या जो ट्यूब्स वगैरह है, वो उसको रीयूज़ नहीं कर सकते, वो सब डिस्कार्ड करने पड़ते, तो वो सिंगल यूज़ का सब डिस्पोजेबल रहता है। फिर जो डॉक्टर आपको ऑपरेट कर रहे हैं, जो डॉक्टर आपका ओवम पिकअप कर रहे हैं, जैसे मैं हूँ, उनके प्रोफेशनल चार्जेस, ऐसा हम लोग ओवम पिकअप का पैकेज देते हैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का। फिर थर्ड प्रोसीजर आती है आपकी इक्सी, जिसमें लैब और एम्ब्रियोलॉजिस्ट का रोल है। तो इसमें एम्ब्रियोलॉजिस्ट की फ़ीस आती है, फिर जो एग और स्पर्म को सेपरेट करने के लिए जो मीडिया चाहिए रहते उसके चार्जेस, वो मीडिया महंगे रहते हैं और उसका एक्सपायरी बहुत शॉर्ट रहता है। मानो अगर कोई पेशेंट ही नहीं निकला प्रोसीजर के लिए तो वो मीडिया अगर एक्सपायर हुए तो हम लोग को फेंक देने पड़ते हैं, तो वो मीडिया के चार्जेस। फिर इसके लिए जो डिस्पोजेबल यूज़ करते हैं, अगेन ग्लोव्स है, पेट्री डिशेस है या जो भी लैब में सामान लगता है उसके चार्जेस, ये सभी चार्जेस इक्सी में इंक्लूडेड रहते हैं। फिर जो इंक्यूबेटर जिसमें हम लोग एम्ब्रियो ग्रो करते हैं, वो इंक्यूबेटर का टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए सी ओ टू गैस चाहिए रहता है। वो सी ओ टू के सिलेंडर महंगे रहते हैं और वो गैस जो है वो हम लोग को twenty four by seven run करना रहता है। फिर ए सी ऑन रखना पड़ता है। फिर जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ होते हैं, मानो ये इंक्यूबेटर है या हमारे पास एक लैबोटेक करके मशीन है, हायर एंड मशीन है वो एम्ब्रियो बनाने का, या फिर जो माइक्रोस्कोप है, इक्सी का माइक्रोस्कोप है, ये सब महंगे इक्विपमेंट रहते हैं। तो हॉस्पिटल को उसका ई एम आई चलते रहता है या जो भी बेसिक खर्चा रहता है, तो उसकी वजह से इक्सी प्रोसीजर के चार्जेस लगते हैं आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड।
अभी नेक्स्ट प्रोसीजर आती है आपके एम्ब्रियो फ्रीजिंग की। एम्ब्रियो फ्रीजिंग डॉक्टर नहीं करते, अगेन एम्ब्रियोलॉजिस्ट करते हैं। तो एम्ब्रियोलॉजिस्ट के चार्जेस, अगेन एम्ब्रियो फ्रीजिंग के लिए मीडिया लगते हैं उसके चार्जेस, उसके लिए किट लगता है उसके चार्जेस, उसके बाद में वो एम्ब्रियो जो है हम लोग लिक्विड नाइट्रोजन में आपके नाम से छः महीने के लिए फ्रीज करके रखते हैं, तो वो लिक्विड नाइट्रोजन के कैन हम लोगों को रिफ़िल करने रहते हैं हर महीने में, उसके चार्जेस, जिसमें हम लोग एम्ब्रियो फ्रीज करके रखते जिसको क्रायो कैन बोलते उसके चार्जेस लगते। तो ऐसे आपके एम्ब्रियो फ्रीजिंग के चार्जेस लगते हैं ऑलमोस्ट एक ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। और लास्ट प्रोसीजर आती है आपकी IVF की, जिसको हम लोग बोलते हैं एम्ब्रियो ट्रांसफ़र। इसमें अगेन नेक्स्ट मंथ या उसके नेक्स्ट मंथ एम्ब्रियोलॉजिस्ट आते हैं, तो ये एम्ब्रियोलॉजिस्ट के चार्जेस, डॉक्टर आपके एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करते तो डॉक्टर के प्रोफेशनल चार्जेस, उसके लिए अगेन मीडिया लगता है थॉइंग के लिए, उसके चार्जेस, फिर जो एम्ब्रियो कैथेटर रहता है ट्रांसफ़र करने का, एम्ब्रियो ट्रांसफ़र कैथेटर बोलते हैं हम लोग, वो भी महंगा आता है, उसके चार्जेस, सोनोग्राफी मशीन में देख के वो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र होते हैं, उसके चार्जेस। तो ऐसे मिला के कुल मिला के एम्ब्रियो ट्रांसफ़र के चार्जेस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो ऐसे ऑन एन एवरेज आपका बेसिक IVF एक साइकिल आपकी हो जाती है one lakh fifty five thousand में। ट्रांसफ़र के जब बाद जो मेडिसिन आपको लेने रहते वो एट एक्चुअल रहते, वो ऑन एन एवरेज वो सात आठ हज़ार के मेडिसिन हो जाते हैं। अभी मानो आपने फर्स्ट टाइम IVF किया लेकिन वो आपका फेल हो गया, तो क्या करने का, फिर से पूरा डेढ़ लाख लगेगा क्या? नहीं। इसमें क्या है कि आपके नाम से हम लोगों ने एम्ब्रियो फ्रीज करके रखे हैं, तो नेक्स्ट टाइम हम लोग सिर्फ आपका एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करते हैं, तो जिसके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड या थर्टी फाइव थाउजेंड चार्जेस लगते हैं। तो फ्रेंड्स IVF का जो खर्चा है वो बहुत ज़्यादा भी नहीं है। अगर आप वर्किंग हो, IT वाले लोग हो, तो on an average fifty thousand to one lakh सबको सैलरी रहती। मिडिल क्लास लोग हो तो भी आप छः महीना या चार महीना सेविंग करके इतने पैसे जमा सकते हैं। अगर आपको प्रेगनेंसी नहीं हो रही, आप अगर अच्छे सेंटर में जाके IVF कर रहे तो आपको खर्चा होगा, लेकिन आपको प्रेगनेंसी भी मिलेगी, क्योंकि IVF में एट एक्चुअल खर्चा बहुत ज़्यादा है, डॉक्टर्स की फ़ीस बहुत कम है, जिसकी वजह से पेशेंट को बहुत लगता है कि IVF का खर्चा बहुत ज़्यादा है और उसकी वजह से पेशेंट डरते हैं कि इतने पैसे हमारे पास नहीं है, हम लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। लेकिन इसके लिए बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप दो तीन महीने में थोड़ा-थोड़ा करके आपका पेमेंट कर सकते। इसके लिए बहुत सारे कंपनी वो लोग ईएमआई देते, आप मंथली ईएमआई पे कर सकते छः महीने के लिए, एक साल के लिए, दो साल के लिए, आप लोन भी ले सकते। तो ऐसा कुछ नहीं, आपको ऑप्शंस बहुत सारे अवेलेबल है। अगर आपको प्रेगनेंसी नहीं हो रही तो खर्चा बहुत ज़्यादा है, इसकी वजह से आप बैकफुट मत ले लो, आप IVF कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको अगर आज का वीडियो यूज़फुल लगा होगा तो जो आपके फ्रेंड्स है जो प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, जिनको प्रेगनेंसी नहीं हो रही, जो IVF प्लान कर रहे हैं, उनके साथ शेयर करो और उनको भी देखने को बोलो। Thank You.